हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं पवन और आज के इस वीडियो में आपको सिखाऊंगा किसी भी कंपनी का लैपटॉप हो और उसके अंदर जितने भी पोर्ट बने होते हैं उन पोर्ट का क्या उपयोग होता है। दोस्तों, आपने बाजार में बहुत सारे लैपटॉप देखे होंगे और आपने सिर्फ इतना सीखा होगा कि इसमें यूएसबी पोर्ट है, ये यूएसबी लगाते हैं जैसे pen drive, card reader, mobile charger cable या फिर मोबाइल से कनेक्ट करने वाला डेटा ट्रांसफर करने वाला डेटा केबल या फिर उसे चार्ज करने के लिए एडाप्टर का पिन लगाते हैं। लेकिन आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि एक लैपटॉप के अंतर्गत जितने भी पोर्ट बने होते हैं उन सब का उपयोग क्या है और उसका कहां पर उपयोग करते हैं और क्यों करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले इसको चारों तरफ से आप एक बार देख लें। आप देख पा रहे हैं, इसे हल्के से मूव कर लें चारों तरफ कि इसमें कितने पोर्ट बने हुए हैं। और पिछला मेरा वीडियो आपने देखा होगा तो उसमें डेस्कटॉप को चालू करना और लैपटॉप को चालू करना मैंने बताया था और इसे कैसे एक्सपेंड करते हैं यानी कैसे इसे खोलते हैं ये भी मैंने बताया हुआ था। तो यहाँ पे देखें दोस्तों तो एक यूएसबी पोर्ट नजर आ रहा है, ये चौकोर जो भाग आपको नजर आ रहा है ये यूएसबी पोर्ट है। मिनिमम की बात कर ले तो एक लैपटॉप के अंतर्गत तीन पोर्ट बने होते हैं। तीन पोर्ट अभी आप देख पा रहे होंगे एक ही है। इस लैपटॉप के चारों तरफ अगर जो आप घूमेंगे तो दूसरी तरफ देखेंगे तो यहाँ पर देखें तो दो पोर्ट बना हुआ है। हो सकता हो एक ही पास तीनों हो या हो सकता हो आगे पीछे हो, मिनिमम तीन पोर्ट निश्चित ही होंगे। और उससे अगर जो कह लें कोई कंपनी पुरानी कंपनी रही होगी या पुराने वर्जन होंगे लैपटॉप के तो उसमें हो सकता हो दो, नहीं तो तीन चार इन संख्या में ही ये मिलेगा। तो इसमें क्या एडजस्ट करते हैं तो इसके लिए मैं आपको दिखा दूं दोस्तों। इसके अंतर्गत आप पेन ड्राइव जोड़ सकते हैं, जो कि देखिए मेरे हाथ में एक पेन ड्राइव है। पेन ड्राइव को कनेक्ट कर सकते हैं। आप चाहें तो कार्ड रीडर का उपयोग कर सकते हैं, आप चाहें तो हार्ड डिस्क केबल का उपयोग कर सकते हैं यूएसबी पोर्ट को लगाकर और हार्ड डिस्क को दूसरे सिरे से जोड़कर आप यूज कर सकते हैं। आप चाहें तो बायोमेट्रिक का उपयोग कर सकते हैं, देख पा रहे हैं यूएसबी पोर्ट। और साथ ही साथ चाहें तो आप मोबाइल से डेटा ट्रांसफर करना चाहते हैं तो डेटा केबल के यूएसबी पार्ट को आप लगा सकते हैं। तो चलिए इस पोर्ट में एक भाग को लगा कर देख लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, मेरे हाथ में ये पेन ड्राइव है, इसे कैसे एडजस्ट करेंगे देखिएगा। आप देख पा रहे हैं इसमें हमने एडजस्ट कर दिया है। इसकी सहायता से आप इस पेन ड्राइव में रखे गए डेटा को आसानी से रीड एंड राइट कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रखिएगा दोस्तों, अभी लैपटॉप शुरू नहीं हुआ है, स्टार्ट नहीं किया इसका विंडोज, तो सिर्फ अभी हम देखने की दृष्टि से समझ पा रहे हैं कि किस भाग में क्या-क्या लगता है। उसके बाद उसको दिखाएंगे, इसको एडजस्ट करके और इसका उपयोग बताएंगे। और आगे बढ़ते हैं तो देखें यहाँ पे तो एक और बड़ा सा खांचा नजर आ रहा है और एक छोटा सा बटन नजर आ रहा है। ये इजेक्ट बटन है और यहाँ पे देखें तो इंटरनल डीवीडी या राइटर है। जैसे ही लैपटॉप ऑन होगा और इस बटन को आप दबाते हैं तो यह डीवीडी बाहर निकल जाता है और इसके अंतर्गत डीवीडी या सीडी डिस्क रखकर हम आसानी से उसमें डेटा रीड एंड राइट कर सकते हैं। लेकिन कभी-कभी क्या होता है दोस्तों कि लैपटॉप ऑफ हो जाता है या किन्हीं कारणों से यह जब बाहर नहीं निकल पाता है तो बड़ा मुश्किल हो जाता है इसे निकालना।
तो उसके लिए मैं बता दूँ कि बिना कंप्यूटर को स्टार्ट किए इसे कैसे निकालते हैं। तो उसके लिए दोस्तों आपके पास एक पिन होना चाहिए। पिन आप देख पा रहे हैं, या मार्केट से आप एक आल पिन ले लीजिएगा और यहीं पर बटन के साइड में देखेंगे तो एक छोटा सा होल नजर आ रहा है। इसके अंदर इस पिन को लगाएंगे और बारीकी से पुश कर देंगे, बहुत हल्के से पुश करेंगे, ऑटोमेटिक देखेंगे बाहर आ गया है बिना कंप्यूटर को चालू किए हुए। और फिर डिस्क को निकाल लेंगे और पुनः इसे अंदर लगा देंगे। देखा आपने, बिना कंप्यूटर को चालू किए हुए हमने राइटर को बाहर निकाला, अपने डिस्क को बाहर निकाला और पुनः इसे बंद कर दिया। इस बटन का उपयोग तभी आप कर सकते हैं जबकि विंडोज शुरू हो। अगर जो विंडोज शुरू नहीं होगा यानी कि कंप्यूटर चालू नहीं होगा तो इस बटन का कोई उपयोग नहीं है। अब दूसरे सिरे की तरफ देख लें तो इधर कुछ नहीं है। पुनः आ जाते हैं दूसरे भाग की तरफ। तो दूसरे भाग की तरफ पहले देखें तो यहाँ पे एक होल नजर आ रहा है जो कि इस लैपटॉप का चार्जर पिन लगेगा। जो भी लैपटॉप होगा उसका एडाप्टर होगा, चार्जर होगा, तो उसका पिन हम यहाँ पर लगा देंगे। उसके बगल में देखें तो यहाँ पे एग्जॉस्ट एक फैन लगा होता है सीपीयू के अंतर्गत मदरबोर्ड के ऊपर, तो जो भी उसके अंदर गर्मी जो भी पैदा होती है इसे बाहर निकलता है। उसके आगे बढ़े तो आगे देखें तो यहाँ पर VGA port बना हुआ है। VGA की सहायता से इस कंप्यूटर के अंदर क्या चल रहा है, आप डुअल मॉनिटर का उपयोग करके इसी लैपटॉप के अंदर चल रहे स्क्रीन को दूसरे मॉनिटर पर आप दिखा सकते हैं, या चाहे तो इस मॉनिटर को दो भाग में एक्सपेंड कर सकते हैं, एक स्क्रीन पर कुछ और और दूसरे स्क्रीन पर कुछ और। ये जानना हो स्पेशली तो आप हमारे पावर पॉइंट के प्लेलिस्ट में जाकर देखेंगे तो हमने वहां पर बताया हुआ है कि प्रोजेक्टर को और मॉनिटर को लैपटॉप से कैसे जोड़ते हैं। या फिर मैं इसके अगले वीडियो में आपको बताऊंगा कि इस केबल का उपयोग करके यानी कि VGA और VGA port का उपयोग करके प्रोजेक्टर को और मॉनिटर को कैसे जोड़ते हैं और एक ही कंप्यूटर को दो भाग में कैसे एक्सपेंड करते हैं। तो चलिए इसमें एक केबल लगा के देख लेते हैं VGA केबल कौन सा होता है। तो डेस्कटॉप चालू करते वक्त मैंने बताया था आप लोगों को VGA केबल दिखाया था, दोनों सिरा एक जैसे होता है। किसी भी एक सिरे को मैंने बताया था सीपीयू में लगाइए और दूसरे सिरे को मॉनिटर में। सेम वही प्रोसेस यहाँ करना है, एक सिरा आपको लैपटॉप के VGA port में लगा देना है। देख पा रहे हैं दोस्तों एडजस्ट हो गया, और दूसरा सिरा आपको मॉनिटर में लगा देना है। बस लगा देने से ही यह उसमें नहीं आने लगेगा। इसकी एक छोटी सी सेटिंग होती है जो कि मैं इसके बाद वाली वीडियो बनाऊंगा, जिसमें कि मॉनिटर को कैसे एडजस्ट करते हैं और प्रोजेक्टर को कैसे जोड़ते हैं प्रेजेंटेशन के वक्त, तो उसमें मैं आपको बताऊंगा। फिलहाल आपको ये समझना है कि इसकी मदद से हम सीपीयू या कंप्यूटर स्क्रीन चल रहे प्रोग्राम को हम दो मॉनिटर पर कैसे दिखाएं, उसके लिए इस केबल का उपयोग किया जाता है। उसके आगे बढ़े तो आता है इथरनेट पार्ट या लैन पार्ट। इसका भी मैंने सीपीयू के अंतर्गत बता दिया था, लेकिन फिर भी चलिए देख लेते हैं। आप देख पा रहे हैं मेरे हाथ में एक लैन केबल है, बहुत छोटा है इसलिए बनाया गया है ताकि वीडियो में आसानी से दिख जाए। तो इसकी मदद से आप कंप्यूटर में इंटरनेट एक्सेस कर सकते हैं या फिर दो कंप्यूटर को एक साथ जोड़ सकते हैं। ध्यान से देखिएगा, इसे लगाने के लिए यहाँ पे लॉक बना हुआ है, इसके अंदर एडजस्ट कर दें।
देख पा रहे हैं? और दूसरा सिरा दूसरे लैपटॉप में या स्विच में या फिर राउटर में लगाएँ, जिससे कि जहाँ से आप डेटा को शेयर करना चाहते हैं या इंटरनेट को एक्सेस करना चाहते हैं। तो चलिए फ़िलहाल तो हमने समझने के लिए इसे लगाया है, इसका भी उपयोग हम सीखेंगे, इसकी भी वीडियो हम एक बनाएँगे, जिससे कि दो कंप्यूटर को आपस में कैसे जोड़ते हैं और कैसे इसका डेटा दूसरे कंप्यूटर में और दूसरा डेटा इस कंप्यूटर में देखते हैं। अब आगे बढ़ते हैं तो आगे देखें एक और पोर्ट दिख रहा है HDMI port, जो कि वीजीए से और भी बेस्ट होता है। तो उसके लिए एक और केबल हमारे पास है जिसे बोलते हैं HDMI केबल। तो चलिए सबसे पहले केबल देख लेते हैं। आप देख पा रहे हैं कि मेरे हाथ में एक HDMI केबल है, दोनों सिरा इसका भी एक जैसे होता है, इसमें कोई अंतर नहीं होता कि इसका एक सिरा एक सिरा इस पोर्ट में आपको लगा देना है। एडजस्ट हो चुका है, किसी भी सॉफ्टवेयर की जरूरत नहीं है। दूसरा सिरा आजकल के स्मार्ट मॉनिटर, स्मार्ट टीवी जो आ रहा है, दूसरा सिरा उसमें लगा देना है। तो आप इस कंप्यूटर के स्क्रीन पर चल रहे प्रोग्राम को दूसरे मॉनिटर पर जो कि केबल जिससे जुड़ा है उस पर देख सकते हैं, जस्ट लाइक वीजीए। वीजीए के जैसे इसका उपयोग करते हैं, लेकिन इसकी क्वालिटी वीजीए की अपेक्षा 10 गुना अधिक होती है। यह हाई रेजुलेशन को उठाता है, जितने की कलर कंप्यूटर में दिख रहे होते हैं उतने ही कलर मॉनिटर पर उठाता है। और जो हमारा वीजीए होता है वो आरजीबी कलर होता है, आरजीबी रेड ग्रीन ब्लू, बस तीन कलर का उपयोग करके चित्र को दिखाता है। इस वीडियो की क्वालिटी अच्छी नहीं होती है, लेकिन वहीं पर HDMI का उपयोग करते हैं तो वीजीए की अपेक्षा 10 गुना अधिक क्वालिटी देगा आपको। चलिए इसका उपयोग आपने सीख लिया। और उसके आगे बढ़ते हैं तो देखिए यहाँ पर दो यूएसबी पोर्ट नजर आ रहा है। अभी मैंने बताया था किसी भी लैपटॉप के अंदर एक या दो तीन इतने हो सकते हैं पोर्ट। तो यहाँ पे दो पोर्ट है। तो अभी एक हमने दिखाया था आपको कि एक में हमने पेन ड्राइव जोड़ के दिखाया हुआ था। साथ ही साथ देखते हैं अगर जो आपको हार्ड डिस्क जोड़ना हो तो देखिए हार्ड डिस्क जोड़ने का हमारे पास केबल है। एक तरफ देखें यूएसबी पोर्ट है, आप इसमें लगा दें और दूसरा सिरा हार्ड डिस्क में लगा दें, जिससे कि आसानी से अपने हार्ड डिस्क में डेटा को रीड एंड राइट कर सकते हैं। दूसरा पोर्ट देखते हैं तो अभी मैंने बताया था या तो आप बायोमेट्रिक मशीन लगाइए, देखिए मेरे हाथ में यूएसबी पोर्ट में लगा दें इसे, यूएसबी भाग को, या फिर आप चाहें तो इसकी जगह पर बायोमेट्रिक की जगह पे कार्ड रीडर लगा सकते हैं, देख पा रहे हैं। या फिर आप चाहें, कभी-कभी क्या होता है दोस्तों कि ये जो लैन पार्ट है खराब हो जाता है और हम चाहते हैं कि अपने डेटा को शेयर करें लैन पार्ट की मदद से, तो उस अवस्था में क्या करते हैं, मार्केट में अभी यूएसबी लैन डिवाइस आ चुका है जो कि यूएसबी पोर्ट में लगाकर आप अपने यूएसबी को लैन में कन्वर्ट कर सकते हैं। देख पा रहे हैं, इसका एक ड्राइवर मिलेगा आपको, उसे कंप्यूटर में अपने इंस्टॉल करना होगा और ये यूएसबी आपके लैन में बदल जाएगा और आप आसानी से लैन केबल के डेटा को एक्सेस कर सकते हैं। उसके आगे बढ़े दोस्तों तो यहाँ पे देख पा रहे हैं एक और पिन नजर आ रहा है जिसमें कि आप अपने कंप्यूटर में माइक लगा सकते हैं। आप देख पा रहे हैं मेरे हाथ में एक माइक है, इसका पिन देखें, पिन देख पा रहे हैं, इस पिन को इसमें एडजस्ट कर लें।
जो भी रिकॉर्ड करना होगा या फिर कंप्यूटर को कमांड देना होगा तो माइक की सहायता से हम कमांड दे सकते हैं या फिर अपनी आवाज़ को अपने कंप्यूटर में रिकॉर्ड कर सकते हैं। लेकिन ध्यान दीजिएगा दोस्तों कि अभी सिर्फ़ लगा देने से ही कंप्यूटर में कुछ भी हम रिकॉर्ड नहीं कर सकते, उसे फ़िल्टर नहीं कर सकते। तो उसके लिए एक अलग सॉफ्टवेयर होता है, इसकी मैंने एक सेपरेट वीडियो बना के रखी हुई है कि कंप्यूटर में कैसे माइक सेट करें, ऑडियो को कैसे फ़िल्टर करें और साफ़ स्वच्छ वीडियो कैसे बनाएँ और ऑडियो कैसे रिकॉर्ड करें। तो उस वीडियो में जाके आप ज़रूर देख लीजिएगा। फ़िलहाल हमने बता दिया कि लैपटॉप के अंतर्गत जितने भी पोर्ट बने होते हैं, उन पोर्ट में किस किस केबल का उपयोग होता है और कब कब उपयोग होता है। तो इसका सेपरेट वीडियो अगर जो आपको चाहिए तो हमारे कमेंट सेक्शन में जाइए और कमेंट कीजिए कि सर इसका उपयोग करके बताइए तो मैं आपको उपयोग करके बताऊँगा। चलिए इसी के साथ एक और लैपटॉप देख लेते हैं कि उसमें क्या फीचर्स हैं। ज़रूरी नहीं है कि एक तरह के लैपटॉप हो तो एक ही तरह के पार्ट होंगे। आज नए जमाने के मॉडर्न लैपटॉप आ रहे हैं जिसमें कि अलग अलग फीचर्स को इनबिल्ट किया गया है और कुछ पुराने भी लैपटॉप है तो हो सकता हो कि मैं जो लैपटॉप आपको दिखा रहा हूँ ये आपके पास ना हो, कोई और हो, तो फिर आप कहेंगे कि सर ऐसा कुछ मेरे पास नहीं है। तो चलिए एक और लैपटॉप को देख लेते हैं। मेरे पास एक मिनी लैपटॉप है जो कि मैंने पिछले वाले वीडियो में इसे चालू और बंद करना सिखाया हुआ था, तो इसके पोर्ट को भी देख लेते हैं। तो सबसे पहले देखें दोस्तों, तो यहाँ पे एक छोटा सा होल नजर आ रहा है जो कि माइक या स्पीकर के लिए बना हुआ है। इसमें आप चाहें तो एक समय में सिर्फ़ एक ही का यूज़ कर सकते हैं। माइक का उपयोग करना है तो आप माइक लगा लें और अपनी ऑडियो को रिकॉर्ड कर लें, और जब उसे सुनना हो तो आप इसे निकाल दें और इसकी जगह पे स्पीकर का उपयोग करें। उसके आगे देखें तो यूएसबी पोर्ट जो कि अभी मैंने आपको दिखाया था, इसमें कुछ भी आप एडजस्ट कर सकते हैं। उसके बाद HDMI, तो HDMI लगा सकते हैं। उसके आगे बढ़े तो देखें lan port, अभी मैंने बताया था इसमें लैन केबल का उपयोग कर सकते हैं। उसके बाद देखें चार्जिंग होल नजर आ रहा है, इसमें चार्जर को लगाएँगे और इससे आपका लैपटॉप चार्ज होगा। दूसरी तरफ़ देखें तो कुछ नहीं है। अब आगे बढ़ते हैं।
इसे बोलते हैं लैपटॉप security slot. ये है security slot. अभी जो देख रहे हैं, देखें यहाँ पे ये लॉक लगा हुआ है और जस्ट यूएसबी के साइड में होता है। दूसरी तरफ से मैं स्क्रीन को दिखा रहा हूँ कि लैपटॉप में कैसे इसको लगाते हैं, क्योंकि दोस्तों अपने वहाँ इसका उपयोग नहीं किया जाता है, बहुत कम ही उपयोग किया जाता है, क्योंकि सब लोग ऑफिस या घर पर या फिर कहीं पर भी बैठे रहते हैं तो वहाँ यूज कर लेते हैं। लेकिन ये अन्य देशों के लिए बहुत उपयोगी होता है। होटल, रेस्टोरेंट या कहीं अन्य पब्लिक प्लेस में टेबल पर रखकर जब कंप्यूटर को ऑपरेट किया जाता है तो कोई भी व्यक्ति बहुत तेजी से आता है और लैपटॉप उठाकर लेकर चला जाता है। तो ये लॉक कर दिया जाता है अपने जिस टेबल पर बैठा जाता है उसके पाए के साथ, तो उसके लिए एक लॉक की मिलता है, जैसा कि अभी आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि ये देखें चारों तरफ से बना हुआ है, वायर का ये बना होता है, बहुत मजबूत होता है, इसे तोड़ा नहीं जा सकता है। एक सिरा हम पाए में लगा के और इसे बांध देते हैं और दूसरी तरफ इसे लॉक कर देते हैं और आसानी से हम अपने कंप्यूटर को प्रोटेक्ट कर सकते हैं चोरी होने से या फिर अन्य भी लोगों से जो इधर उधर आपके लैपटॉप को या सिस्टम को मूव करते हैं।
तो यहाँ पे यूएसबी पोर्ट और यहाँ पर एक और छोटा सा खांचा नजर आ रहा है जो कि डिजिटल कार्ड के लिए है। डिजिटल कार्ड कौन सा है? आपने देखा होगा डीएसएलआर कैमरा, देख पा रहे हैं मेरे हाथ में एक डीएसएलआर कैमरा है जिसे कि वीडियो रिकॉर्ड करने और इमेज को कैप्चर करने के लिए किया जाता है। इसमें बड़ी वाली मल्टीमीडिया मेमोरी लगती है जिसको शॉर्ट में एमएमसी भी बोलते हैं, जो कि बड़ा वाला है। तो इसको अपने कंप्यूटर में डायरेक्ट एक्सेस करना हो आपको तो इसे कैसे एडजस्ट करते हैं देखिएगा। देख पा रहे हैं? इसमें एडजस्ट हो गया। अब इससे इसमें डेटा रीड एंड राइट कर सकते हैं। वापस निकालना होगा, इसे पुश करेंगे, देखिए बाहर निकल गया, पुनः इसे निकाल लें। यदि आपके पास छोटी वाली मेमोरी हो, आप देख पा रहे हैं मेरे हाथ में एक माइक्रो एसडी है, छोटी वाली मेमोरी कार्ड जो कि आप फोन में यूज करते हैं। अगर जो इसका उपयोग डायरेक्ट इस कंप्यूटर में करना चाहते हैं तो आपके पास एक छोटा सा कार्ड रीडर होना चाहिए। अब दोस्तों कार्ड रीडर के बारे में भी जान लेते हैं। देखिए मेरे हाथ में दो कार्ड रीडर है, एक मल्टीमीडिया कार्ड रीडर जो कि इसमें छोटे या अलग टाइप वाले जितने भी मेमोरी कार्ड होंगे इसमें एडजस्ट हो सकते हैं और पुनः ये यूएसबी में चेंज हो जाएगा, जिसे कि आप कंप्यूटर में लगाकर उसे रीड एंड राइट कर सकते हैं। सिंगल की बात कर लें तो देखिए सिंगल छोटे वाले सिर्फ माइक्रो एसडी के लिए इसे आप इसमें लगा देंगे और देखिए यूएसबी में कन्वर्ट हो गया, आप यूएसबी पोर्ट में लगा सकते हैं। लेकिन ध्यान रहे दोस्तों, ये तो उस वक्त की बात है जब आपके पास कार्ड रीडर हो, लेकिन आपके पास कार्ड रीडर ना हो तो उस अवस्था में आप क्या करेंगे। तो दोस्तों उसके लिए मार्केट में आपको एक एडाप्टर मिलेगा छोटा सा, आप देख पा रहे हैं इस एडाप्टर में एक छोटा सा बॉक्स बना होता है जिसमें कि यह मेमोरी एडजस्ट हो जाए, इसको बारीकी से लगा लें। देख पा रहे हैं यह मल्टीमीडिया कार्ड में कन्वर्ट हो चुका है। अब इसे आप डायरेक्ट अपने कंप्यूटर के इस मल्टीमीडिया कार्ड वाले भाग में लगा सकते हैं और आसानी से इसका उपयोग कर सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे प्लस और माइनस बटन बना हुआ है जो कि साउंड को कम और ज्यादा कर सकते हैं डायरेक्ट। चलिए इसी प्रकार एक और लैपटॉप देख लेते हैं। देखिए मेरे हाथ में एक और लैपटॉप है, इसके भी भाग को हम रिव्यू कर लेते हैं कि इसमें क्या बना हुआ है और इसके क्या-क्या फीचर्स है। तो दोस्तों सबसे पहले स्टार्ट करते हैं इधर से। तो आप देखें वीजीए, अभी मैंने बताया था कि इसमें वीजीए केबल लगाएंगे और इसकी सहायता से हम दूसरे प्रोजेक्टर या मॉनिटर पर इस कंप्यूटर या इस लैपटॉप के अंदर चल रहे प्रोग्राम को देख सकते हैं, या फिर चाहे तो इस एलसीडी पर दूसरा स्क्रीन और जो कनेक्ट हुआ होगा प्रोजेक्टर या मॉनिटर उस पर दूसरा स्क्रीन देख सकते हैं इसके माध्यम से। उसके आगे बढ़ते हैं तो lan port मैंने अभी बताया था कि दो कंप्यूटर को आपस में जोड़ना और उसका डेटा शेयर करना हो या इंटरनेट एक्सेस करना हो तो lan port का उपयोग करेंगे लैन केबल को एडजस्ट करने के लिए। उसके आगे बढ़ते हैं तो हमारे पास आता है HDMI port. HDMI port की सहायता से वीजीए की जगह पर हाई क्वालिटी की वीडियो देखना चाहते हैं स्क्रीन पर तो HDMI का उपयोग करते हैं। आगे बढ़ते हैं यूएसबी पोर्ट। यूएसबी मैंने भाग के बारे में अभी बताया था कि इसमें यूएसबी वाले जो भी पोर्ट आते हैं, मोबाइल चार्ज करने वाले हो या फिर बायोमेट्रिक मशीन हो या फिर लैन को कन्वर्ट करना हो, कोई भी यूएसबी वाले भाग हो या कीबोर्ड माउस या कुछ भी आपको जोड़ना हो तो इसमें आप आसानी से जोड़ सकते हैं। ऐसा कोई भी डिवाइस जो यूएसबी पार्ट वाला हो तो आप इसमें एडजस्ट कर सकते हैं, जैसे printer cable, keyboard cable, mouse cable, joystick cable या फिर नए फीचर्स जो गेम खेलने वाले डिवाइसेस आ रहे हैं आप उसे इसमें जोड़ सकते हैं। उसके आगे बढ़े देखिए दो भाग यहाँ पे नजर आ रहा है, इसको बारीकी से देखेंगे तो यहाँ पे सिंबल भी बने होते हैं। चलिए हम भी देख लेते हैं एक बार सिंबल। तो सबसे पहले वाले में दिख रहा है माइक। अभी मैंने आपको माइक दिखाया था जो कि देखिए मेरे हाथ में माइक है, इसको इन माइक में लगा देंगे माइक वाले होल में। अब आप चाहें तो जो ऑडियो चाहे उसे रिकॉर्ड कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों मैंने बताया था इसके लिए अलग से एक सॉफ्टवेयर डालना होगा। वैसे कंप्यूटर में साउंड रिकॉर्डर होता है, लेकिन वो उतना काम का नहीं है। दूसरा विकल्प हमको दिख रहा है यहाँ पे, तो दोस्तों आपके पास हेडफोन होगा जो कि मोबाइल में आप यूज करते हैं। हेडफोन देख पा रहे हैं जो कि आप अपने मोबाइल में यूज करते हैं, उस पिन को आप इस स्पीकर वाले पिन में लगा दें तो एक ही समय में आप ऑडियो को रिकॉर्ड भी कर सकते हैं और उसी समय में सुन भी सकते हैं। लेकिन यह तो मोबाइल के लिए है और माइक सिर्फ ऑडियो को रिकॉर्ड करने के लिए। आप चाहते हैं दोनों काम एक साथ हो तो आप कंप्यूटर हेडफोन खरीद लीजिए, जो कि आप देख पा रहे होंगे मेरे हाथ में कंप्यूटर हेडफोन है। देख पा रहे हैं दोस्तों, यहाँ पे दो स्पीकर बने हुए हैं और यहाँ पर माइक सिर पर लगा लीजिए और माइक को एडजस्ट कर लीजिए। आप देखें इसमें दो पिन नजर आ रहा है, तो कंप्यूटर के क्षेत्र में माइक के लिए रेड, ये रेड सिंबल जो नजर आ रहा है ये रिजर्व होता है। तो इसके लिए क्या करना है, आपको माइक में लगा देना है। अगर जो सिर्फ अपनी ऑडियो को रिकॉर्ड करनी है या फिर कंप्यूटर से ऑनलाइन बात करते हुए उपयोग करना है तो आप कर सकते हैं, लेकिन उसकी आवाज सुननी हो तो लैपटॉप के स्पीकर से सुनाई देगा। यदि इस स्पीकर के माध्यम से आप सुनना चाहते हैं तो इस पिन को स्पीकर पिन में अवश्य लगा दें। लेकिन आजकल के मॉडर्न लैपटॉप में ये फीचर्स नहीं आ रहे हैं, सिंगल पिन आ रहे हैं। एक समय में या तो अपनी आवाज को बोलकर उसे सुना सकते हैं या रिकॉर्ड कर सकते हैं या फिर चाहे तो सुन सकते हैं। तो चलिए हम इसे भी हटा देते हैं। आगे की तरफ बढ़े तो अभी मैंने बताया था कार्ड रीडर की तरह यह काम करता है। इसमें अपने बड़े वाले कार्ड को जो कि सलार या कैमरा में लगा होता है आप इसमें एडजस्ट कर सकते हैं। अब आगे की तरफ बढ़ते जाए तो देखिए यहाँ पे राइटर, अभी मैंने बताया था जब कंप्यूटर चालू होगा तो इस बटन को प्रेस करेंगे तो राइटर बाहर आ जाएगा। लेकिन यदि किसी कारणों से या लैपटॉप बंद है या फिर राइटर नहीं निकल रहा है तो यहाँ पे एक होल बना होता है जिसके लिए आपको एक छोटे से पिन की जरूरत होगी। इसमें लगा के हल्का सा पुश करना है, बाहर आ जाएगा। उसके बाद बढ़े तो फिर से एक यूएसबी पोर्ट नजर आ रहा है। यूएसबी पोर्ट में मैंने बताया था कि यूएसबी वाले कोई भी डिवाइसेस को आप इसमें जोड़ सकते हैं। और उसके बाद चार्जिंग के लिए बना हुआ है चार्जिंग पॉइंट, जहां पर आप अपने इस लैपटॉप के चार्जर या एडाप्टर को एडजस्ट करते हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हमने बताया किसी भी प्रकार का कोई भी लैपटॉप हो तो उसके अंतर्गत कितने पोर्ट बने होते हैं और किन पोर्ट का क्या उपयोग है। तो वैसे मैंने लाइव आपको सिर्फ इतना दिखाया है कि इसमें क्या एडजस्ट करते हैं, इसका ऑन करके कंप्यूटर को मैंने पूरी बात नहीं बता पाई है। लेकिन दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आने वाले भविष्य में मैं एक एक पार्ट को आपको समझाऊंगा कि कब क्या किसमें एडजस्ट करते हैं और किसका क्या क्या उपयोग है। तो उम्मीद करते हैं कि यह वीडियो आपको सब पसंद आया होगा और अगर जो वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और दोस्तों में शेयर कीजिए। और यदि पहली बार आए हैं तो रिक्वेस्ट जरूर होगी कि आप मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही रोज मैं टिप्स एंड ट्रिक की वीडियो अपलोड करते रहता हूं। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।